कॉन्ड्रोमलेशिया क्या है, क्या सिम्टम्स आते हैं, कैसे डेवलप होता है, कैसे इसको रोक सकते हैं, कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, क्या है इसका सबसे अच्छा इलाज, आज हम इसी पे बात करेंगे दोस्तों। मेरा नाम Dr Manu Bora, मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन और आर्थ्रोस्कोपिक एक्सपर्ट हूँ, टीम ऑर्थो स्पोर्ट। इस वीडियो का एंड तक देखिए ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिले। तो दोस्तों कॉन्ड्रोमलेशिया का मतलब ये है कि जो हमारे जोड़ होते हैं उसके ऊपर दोस्तों एक घुटने पे या कंधे पे या एंकल पे हर जगह बोन के ऊपर cartilage की कवरिंग रहती है। तो ये cartilage हमारे बोन के सरफेस को स्मूथ बनाता है ताकि हमारा पेन फ्री मूवमेंट हो, ये हर जोड़ के अंदर रहते हैं। कॉन्ड्रोमलेशिया का मतलब ये है कि जो cartilage ये डैमेज हो गया। इसकी stage grade one, grade two, grade three या stage one, stage two, stage three, मतलब कम डैमेज हुआ है, ज़्यादा डैमेज हुआ या पूरा ख़त्म हो गया है। अब कॉन्ड्रोमलेशिया किस एरिया में डेवलप हुआ उससे उसका नाम पड़ता है। जैसे Chondromalacia पटेली मतलब पटेला के जो अंडर सरफेस पे वहाँ पे डेवलप हो गया है। फीमोरल कॉन्ड्रोमलेशिया मतलब फीमर का जो सरफेस है वहाँ पर cartilage में प्रॉब्लम आ रही है। सो, सबसे कॉमन जो Chondromalacia पटेली मिलता है, जो यंग लोगों में भी मिलता है, ओल्ड लोगों में मिलता है, उनमें ना एंटीरियर नी पेन रहता है, मतलब घुटने में आगे की तरफ पेन रहता है क्योंकि पटेला आगे की तरफ होता है। ये दोस्तों कई बार इसलिए डेवलप होता है क्योंकि आप एक पर्टिकुलर एक्सरसाइजेज जिसका नाम है V M O, vastus medialis obliquus की एक्सरसाइज नहीं करते हो। वी एम ओ की एक्सरसाइज नहीं करते हो तो पटेला टकराता है फीमर से और धीरे धीरे कॉन्ड्रोमलेशिया डेवलप होने लगता है। कई बार डायरेक्ट चोट के कारण भी कॉन्ड्रोमलेशिया डेवलप होता है, जैसे आप गिरे और आपका पटेला टकराया और चोट के कारण उखड़ गया तो कॉन्ड्रोमलेशिया डेवलप हो गया। कई बार हमारे घुटने में कुछ ligament इंजरीज हो जाती है, जैसे ACL tear हो गया या पीसीएल टीयर हो गया, जिस वजह से आपका घुटना हिल रहा है। अब हिलने की वजह से भी धीरे धीरे कॉन्ड्रोमलेशिया डेवलप हो जाता है क्योंकि इससे मांसपेशियां भी कमज़ोर होती है, वी एम ओ कमज़ोर पड़ जाती है, साथ में हमारे मैकेनिक्स बिगड़ रहे हैं, आपस में सरफेस भिड़ रहे हैं, घिस रहे हैं, तो कॉन्ड्रोमलेशिया डेवलप हो जाता है। नी पेन एक कॉमन सिम्टम रहता है कॉन्ड्रोमलेशिया का। कॉन्ड्रोमलेशिया ACL surgery के बाद भी डेवलप हो सकता है अगर आप वीएमओ स्ट्रेंथनिंग नहीं करते हैं तो। सो, इसका Treatment दोस्तों डिपेंड करता है कि आखिर कौन से स्टेज या कौन से ग्रेड का कॉन्ड्रोमलेशिया। जब कोई पेशेंट आता है इनिशियल स्टेज पे जिसमें सिर्फ cartilage सॉफ्टनिंग हुई हो या सिर्फ क्लिनिकली हमें मालूम पड़ रहा है कि पटेला का जो अंडर सरफेस है वो टेंडर हो गया है, नी में आगे की तरफ पेन है और साथ में सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, नीचे लेवल से उठना मुश्किल हो रहा है, दर्द हो रहा है, कैचिंग की फीलिंग आ रही है, पेन डिस्कम्फर्ट हो रहा है, तो मतलब कॉन्ड्रोमलेशिया की स्टार्टिंग है। आपने MRI कराया, MRI में कुछ नहीं आ रहा, मतलब स्टार्टिंग है। कई बार MRI में आने लगता है तो मतलब कॉन्ड्रोमलेशिया थोड़ा सीवियर ग्रेड का हो गया है। तो जब इनिशियल स्टेज के कॉन्ड्रोमलेशिया आते हैं तो दोस्तों सबसे पहले ज़रूरी है उस कॉन्ड्रोमलेशिया को ठीक करना। सो कॉन्ड्रोमलेशिया आप ठीक कर सकते हैं पीआरपी की मदद से, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा के इंजेक्शन। हमारे cartilage के अंदर दोस्तों कोई रिपेयर नहीं होता, हमारी चमड़ी में कट लगता है, ब्लीडिंग होती है, क्लॉट जमता है, चमड़ी नहीं आती है क्योंकि वहाँ प्लेटलेट्स हैं। नी जॉइंट के अंदर प्लेटलेट्स नहीं रहते, ब्लड नहीं रहता, इसीलिए cartilage रिपेयर नहीं होते अपने आप। तो cartilage damage को रिपेयर करने के लिए मुझे ब्लड से प्लेटलेट्स निकालने पड़ते हैं पीआरपी, और वो मेरे को इंजेक्ट करने पड़ते हैं ताकि मेरा cartilage रिपेयर हो। पीआरपी की डोज क्या है, कितना बार पीआरपी लगना है, किस वॉल्यूम में पीआरपी लगना है, कितने पीआरपी लगना है, एक लगना है, दो लगना है, तीन, चार, कितने आखिर प्रोसीजर सिटिंग्स आपको लेनी पड़ेगी, उन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना रहेगा, कितने दिनों का डिफरेंस रहता है, ये सब हम लीजन को देख के डिसाइड करते हैं। उसके बाद जो नए सेल्स डेवलप करें हैं पीआरपी ने, वो भी ख़राब हो जाएंगे अगर आप एक्सरसाइजेज नहीं करें। तो बहुत ज़रूरी है कि आप पीआरपी के बाद प्रॉपर एक्सरसाइजेज जो हम बताएंगे, हर लीजन के हिसाब से अलग एक्सरसाइजेज शेड्यूल बनता है। साथ साथ में कुछ तरह के नी स्लीव और नी सपोर्ट दिए जाते हैं जब आप एक्सरसाइज करते हो, ताकि आपके नए सेल्स को डैमेज ना हो। तो जब तीनों चीज़ें की जाती है, proper exercises, specific exercises, knee support या स्लीव और quality, quantity, dose, interval of PRP, तब जाके एक ऑप्टिमम रिजल्ट मिलता है। बहुत सारे लोगों में cartilage इतना घिस जाता है कि पीआरपी से रिकवर करना मुश्किल होता है। तो इसके अंदर दोस्तों दो तीन अलग तरह के प्रोसेस किए जाते हैं। पहले का नाम है ओट्स, ओ ए टी एस। ये cartilage ट्रांसफ़र सिस्टम है जिसके अंदर हम नी जॉइंट में की बात करूं तो बहुत सारा cartilage ऐसा है जो यूज़ में नहीं आता, तो वहाँ से हम cartilage का प्लग निकालते हैं और जो का डैमेज cartilage है वहाँ पर हम डाल देते हैं उस प्लग को, राउंड प्लग निकलता है, इसको ओट्स बोलते हैं। ये एक बहुत अच्छा प्रोसीजर है जिससे आपका डैमेज cartilage हम रिप्लेस करते हैं। दूसरा प्रोसीजर होता है ग्राफ्ट। तो ग्राफ्ट में दोस्तों इस तरह का एक डिवाइस होता है, तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं ये कुछ कॉन्ड्रोमलेशिया की स्टेजेस हैं। ये नॉर्मल है, ये हल्का सा ख़राब होने लगा, ये ज़्यादा ख़राब हो गया तो स्टेज टू, स्टेज थ्री में बिल्कुल ख़राब हो गया। ग्राफ्टनेट के अंदर दोस्तों हम आपका जो नी जॉइंट है, सपोज उसमें एक cartilage में डैमेज है, ये ग्राफ्टनेट की डिवाइस होता है जो हम, जिससे हम हेल्दी cartilage टिश्यू इकट्ठा करते हैं। इसको हम शेवर के पीछे लगाते हैं, एक तरह का शेवर आता है जिससे हम cartilage हार्वेस्ट कर सकते हैं जो कि हेल्दी है। तो सपोज आपके cartilage में डैमेज है, कॉन्ड्रोमलेशिया या ऑस्टियोकॉन्ड्रल लीजन है, नी के अंदर है, बाकी हेल्दी cartilage दिख रहा है या लाल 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 आपको दिख रहा है खड्डा हो गया है। तो हम पहले इसको थोड़ा डिब्राइड करते हैं, इससे cartilage सेल्स अलग निकालते हैं। साथ में मैं हेल्दी cartilage सेल्स भी लेता हूँ नी के, जो कि नॉच के अंदर cartilage यूज़ नहीं आता, तो यहाँ से हम हेल्दी cartilage सेल्स लेते हैं। ये सेल्स हमारे ग्राफ्टनेट जो डिवाइस है इसके अंदर इकट्ठा हो जाते हैं। इकट्ठा करने के बाद इसके अंदर हम प्लाज्मा मिलाते हैं। सो ये जो है ये एक्टिवेटेड थ्रोम्बिन है दोस्तों, ये एक्टिवेटेड पीआरपी है। एक्टिवेटेड पीआरपी कैसे होता है कि जो पीआरपी होता है प्लेटलेट रिच प्लाज्मा, उसको हम इस थ्रोम्बिनेटर में डालते हैं, इसमें सिलिकॉन के बीड्स हैं और इसको शेक किया जाता है। इस सिलिकॉन के बीड्स क्या करते हैं, हमारे पीआरपी को एक्टिवेट करते हैं और ज़्यादा बेटर बनाते हैं। वो एक्टिवेटेड पीआरपी cartilage के टिश्यूज़ के साथ मिला के उसको हम वापस डैमेज पे लगा देते हैं और उसके ऊपर मैं या तो थ्रोम्बिन ग्लू या फिर एक्टिवेटेड थ्रोम्बिन से उसको हम सील कर सकते हैं। सो इस तरह से आपका cartilage को हम वापस ट्रांसप्लांट करते हैं, वापस नया लगा देते हैं। अब cartilage damage कहाँ भी हो, एंकल में हो तो भी कर सकते हैं प्रोसीजर, हिप के अंदर है तो भी ये प्रोसीजर कर सकते हैं। तो ये सिंपल प्रोसीजर है, सिंगल स्टेज प्रोसीजर है। सो ओट्स करना है या ग्राफ्टनेट करना है वो डिपेंड करता है कि लीजन की साइज़ कितनी बड़ी है, वो किस एरिया में है, और भी तीन चार और फैक्टर। तो दोस्तों अगर आपको घुटने में दर्द हो रहा है या आपको सीढ़ियों चढ़ने में तकलीफ़ है और आप एक्सरसाइजेस करके भी परेशान हो गए हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी एक्सरसाइज करूं जिससे मैं ठीक हो जाऊं, तो आप अपनी MRI करा सकते हैं। आप अपने जो समस्याएं हैं वो लिख सकते हैं हमें, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और उस आपकी समस्याएं और MRI देख के मैं बताऊंगा कि सबसे अच्छा तरीका क्या रहेगा आपको ठीक करने के लिए। इसमें 90% लोग दोस्तों बिना ऑपरेशन के ठीक हो जाते हैं।